हमारी आज की रेसिपी है modak. मोदक गणेश भगवान जी के बहुत ही प्रिय है। आज हम सूजी के मोदक बनाएंगे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
सूजी के मोदक बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है 1 कप बारीक वाली सूजी ली है, 1 कप फ्रेश नारियल लिया, इसको मैंने कद्दूकस कर लिया है, आधा कप लिया हमने ग्रेट किया हुआ गुड़, 1/4 टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर है, 1 टेबल स्पून दूध में मैंने कुछ केसर के धागे मिलाए हैं, घी लिया है 2 टेबल स्पून, कुछ ड्राई फ्रूट्स हमने काजू और बादाम को बारीक काट लिया है और 1 चुटकी हमने यहाँ पे लिया है नमक। हमने गैस पे कढ़ाई रखी है। हमने 1 कप सूजी ली है, तो हम यहाँ पे 1.5 कप पानी डालेंगे कढ़ाई में। उसमें हम डालेंगे 1 चुटकी नमक और 1 टीस्पून डालेंगे इसमें हम देसी घी। और पानी को हम बॉयल होने देंगे। पानी देखिए बॉयल होना शुरू हो गया है। अब यहाँ पर हम धीरे धीरे डालेंगे सूजी को और बराबर चलाते रहेंगे जिससे कि लम्स ना पड़ने पाए। सूजी को हम लो से मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। देखिए सूजी ने पानी को सोख लिया है। अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और 3 से 4 मिनट के लिए इसको हम ढककर भाप में पकने देंगे। 3 मिनट हो गए हैं और देखिए सूजी भी अच्छे से फूल गई है। तब इसको हम दूसरे बर्तन में पलट लेंगे और हल्का इसको हम ठंडा होने देंगे। जब तक सूजी हल्की ठंडी हो रही है हम इसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो हम कढ़ाई में डालेंगे 1 टीस्पून देसी घी। जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए इसको हम हल्का सा इसे फ्राई कर लेंगे कुछ सेकंड के लिए। इससे क्या होगा, जब हम मोदक खाएंगे तो बहुत ही क्रंची लगेंगे अंदर से। और यहीं पे हम डाल देंगे नारियल कसा हुआ और कुछ सेकंड के लिए इसको भी हम भून लेंगे। अब यहीं पे हम डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ गुड़। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको इसी में मिक्स कर लेंगे और गुड़ को हम मेल्ट होने तक इसी में पकने देंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे।
अच्छे से इसको मिक्स करेंगे हम गुड़ के साथ में। लो फ्लेम पे इसको हम थोड़ी देर ढक देंगे जिससे कि गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। 1 मिनट बाद हम चेक करेंगे। देखिए गुड़ इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे छोटी इलायची का पाउडर, इसको मिक्स कर लेंगे। अब स्टफिंग को हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, हमें बहुत ज़्यादा सुखाना नहीं है, नहीं तो ये ठंडा होने पे बहुत ही ज़्यादा कड़क हो जाएंगे। अब इसको हम एक अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम सूजी को चेक कर लेते हैं। तब ये गर्म है, इसमें हम हल्का सा पानी हाथ में लेके छींटा मारेंगे और इसे हम अच्छे से गूंथ लेंगे। हम सूजी को हथेली से इस तरह से मसल मसल के चिकना कर लेंगे। थोड़ा सा हम लगाएंगे चिकना इस पे हाथों में अपने। देखिए हमने इसका सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब इसकी हम छोटी छोटी लोइयां तोड़ लेंगे।
हमने स्टफिंग को अच्छे से ठंडा कर दिया है। अब हम modak बनाना शुरू करते हैं। तो हमने ये modak मोड़ लिया है, इसको हम पहले घी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। ये modak Mould मैंने अमेज़न से मंगाया है। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो इसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अब हम इस पे लोई को रखेंगे और ऊपर से इसको हम इस तरह कवर कर देंगे और इस तरह हम उंगली की सहायता से अंदर होल बनाएंगे और modak के साइड में अंदर की तरफ से हम इसको प्रेस करते जाएंगे। अब इसी होल में हम जो मैंने ये तैयार किया स्टफिंग वो भर देंगे।
इसको भर देंगे और ऊपर से हम बचा हुआ ये निकाल लेंगे और थोड़ा सा हम ऊपर से इसको लगा देंगे जो मैंने सूजी का डो तैयार किया है। हमने इसके मुंह को देखिए अच्छे से बंद कर दिया है। अब हम साइड से जो एक्स्ट्रा निकला हुआ उसको निकाल लेंगे और modak को हम इस तरह से खोलेंगे। देखिए कितना सुंदर modak बन के तैयार हुआ है। इसी तरह हम सारे modak तैयार कर लेंगे। इधर हमने कढ़ाई में एक गिलास पानी रखा गर्म होने के लिए, उस पर हमने स्टैंड रखा है। एक modak आपको हम बिना मोल्ड के बनाना बताएंगे। तो हमने एक लोई ली है, इसको हम कटोरी की शेप में इस तरह बना लेंगे। इसमें हम रखेंगे स्टफिंग को और किनारे किनारे से इसको हम इस तरह दबाते जाएंगे। और हमने यहाँ पे स्वेटर बुनने वाली सिलाई ली है, इसको हम इस तरह से हल्के हल्के हाथों से प्रेस करेंगे modak की शेप देते हुए। इस तरह भी आप बिना modak Mould के बना सकते हैं modak को। हमने सारे modak तैयार कर लिए हैं और इधर हमने छलनी में केले के पत्ता रख बिछाया है और इसको हमने घी से ग्रीस कर लिया है। और इस पर हम रखेंगे modak जब हमने बनाए हैं। केले का पत्ता आपके लिए ज़रूरी नहीं है। और इसको हम ढककर लो फ्लेम पे 5 मिनट के लिए स्टीम में पकने देंगे।
Modak को स्टीम में पकते हुए 3 मिनट हो गए हैं। अब हमने जो ये केसर का दूध लिया है, इसको हम ब्रश से इस तरह से डिप करके modak के ऊपर इस तरह से लगा देंगे। 2 मिनट के लिए इसको हम स्टीम में और पका लेंगे।
2 मिनट हो गए हैं। हमने टोटल केवल 5 मिनट modak को स्टीम में पकाया है। अब इसको खोल लेते हैं और ठंडा होने के बाद इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
देखिए बहुत ही सॉफ्ट modak बनके तैयार में है। ये देखिए सूजी के modak बनके तैयार हैं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए, आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।